जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं techscrew. आज की इस वीडियो में हम आपको बोट के इस budget smart watch boat watch Xtend का डिटेल्ड सेटअप जो है वो दिखाएंगे। किस तरीके से आप ऐप नोटिफिकेशन, कॉल नोटिफिकेशन जो है वो इनेबल कर सकते हैं, किस तरीके से हेल्थ मॉनिटरिंग वाला हर एक सेटिंग जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं, boat wave app के थ्रू किस तरीके से आपको इसको कनेक्ट करना है अपने एंड्रॉयड फ़ोन के साथ। इसके अलावा custom wach face किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ऐप में जो watch face दिया है उसको यूज़ करने में भी आपको हो सकता है प्रॉब्लम होगा, तो वो आप किस तरीके से कर सकते हैं वो सब कुछ हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। इसके अलावा लास्ट में हम आपको बताएंगे किस तरीके से अगर आपको इस boat watch xtend को रीसेट करना है तो वो आप किस तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप अगर बॉक्स से निकालेंगे तो इसका जो डिस्प्ले है वो ऑफ रहेगा, तो आप इसको सिंगल प्रेस कीजिएगा ना तो आपको इस तरीके का QR code देखने के लिए मिल जाता है। बट अगर आपको ऐसा देखने के लिए नहीं मिलता है, आपका डिस्प्ले जो है वो ऑन नहीं होता है, तो उस कंडीशन में आपको जो है अपने watch को चार्जर से कनेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे जैसे ही आप इसको चार्जर से कनेक्ट कीजिएगा इसका स्क्रीन जो है वो वेक कर जाएगा। फिर आप चार्जर को डिस्कनेक्ट कर लीजिए और अगर चार्ज लो है तो आप जो है चार्जर को कनेक्टेड रहने दीजिए। QR code देखने के लिए मिल गया, मतलब कि watch जो है वो ऑन हो गया है। उसके बाद सिंगल प्रेस करने पे हमेशा QR code दिखेगा। आपको एंड्रॉयड फ़ोन में प्ले स्टोर पे जाना है, boat wave app जो है वो सर्च कर लेना है, या फिर आप QR code scan करके भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ओपन कर लेते हैं इस ऐप को। फिर यहाँ पे आपको फोटो मीडिया एंड फाइल्स का जो है एक्सेस देना होगा, तो अलाउ करना पड़ेगा। उसके बाद आपको ऐसा पेज मिलेगा, स्वाइप कीजिए, एक्सपीरियंस now पे टैप कीजिए, फिर यहाँ पे चेक बॉक्स पे क्लिक कीजिए, फिर I agree पे टैप कीजिए। यहाँ पे आपको बोट का एक अकाउंट जो है वो क्रिएट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आप अकाउंट क्रिएट करते हैं तभी आप जो है ना इस ऐप में दिए गए watch face को यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पे हम फटाफट से जो है ना रजिस्टर कर लेते हैं, because मेरे पास अभी से पहले कोई बोट का watch नहीं था, तो मेरे पास अकाउंट भी नहीं था। तो यहाँ पे आपको रीजन जो है वो एंटर कर देना है। तो यहाँ पे आपको डिवाइस लोकेशन का परमिशन मांग रहा है वाइल यूजिंग the app, तो हम यहाँ पे परमिशन दे दिए हैं। उसके बाद यहाँ पे हम अपना जो रीज़न है वो सेलेक्ट कर लेते हैं। रीजन सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस देना है। ईमेल एड्रेस देने के बाद यहाँ पे आपको अपना जो पासवर्ड आप रखना चाहते हैं बोट अकाउंट का वो आपको देना है। पासवर्ड एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको चेकबॉक्स पे क्लिक करना है, नेक्स्ट स्टेप पे टैप करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक वेरिफिकेशन कोड आपके मेल पे देखने के लिए मिल जाएगा, तो वो आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। तो यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड जो है वो हम एंटर कर दिए। उसके बाद फिनिश पे टैप करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना निकनेम जो है वो एंटर कर देना है। यहाँ पे बाय डिफॉल्ट मेरा ईमेल एड्रेस जो है वो लगा हुआ है, तो यहाँ पे हम इसको क्लियर कर देते हैं। यहाँ पे निकनेम एंटर करने के बाद फिर आप नेक्स्ट स्टेप पे चल जाइए, मेल फीमेल आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ पे आपको अपना बर्थ डेट जो है वो सेलेक्ट कर लेना है। बर्थ डेट सेलेक्ट करने के बाद फिर आप नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना हाइट सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको अपना वेट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आप लास्ट मेज़र किए थे, या फिर आप मेज़र करके यहाँ पे एंटर कर सकते हैं जो एक्यूरेट आपको पता हो।
उसके बाद यहाँ पे आपको I agree करना है। नेक्स्ट स्टेप में आप अपना गोल जो है वो यहाँ पे सेट कर सकते हैं, स्टेप्स का और वेट का। फिर यहाँ पे हम फिनिश कर देते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको watch और ब्रेसलेट जो है वो सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे हम watch सेलेक्ट करते हैं because ये watch है। जैसे ही आप watch सेलेक्ट करेंगे ना तो आपका जो नियरेस्ट watch होगा ना वो आपको दिख जाएगा। उसके ऊपर आपको टैप करना है और यहाँ पे बाइंडिंग हो रहा है। कुछ देर में आपको जो है ना ऐसा सा स्क्रीन जो है आपके watch पे देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे राइट के सिंबल पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे कनेक्टेड हो गया। कनेक्टेड होने के बाद ये Amazon Alexa वाला पॉपअप आपको आ जाता है, जिसके थ्रू आप जो है ना अपने watch से Alexa को कमांड दे सकते हैं। अगर आप इसको अभी सेटअप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे लेटर कर दीजिए, बाद में भी आप इसको सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पे हम फिनिश पे टैप कर देते हैं। फिनिश पे टैप करने के बाद आपको ऐसा सा कुछ watch इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। ये जो मेन पेज है इसमें आप अपना ट्रेनिंग वाला data, sleep data, heart rate, stress data, SpO2 का मेजरमेंट, वेट जो भी है वो सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो आप स्टेप्स चलेंगे वो आपको यहाँ पे दिखेगा। नेक्स्ट यहाँ पे ट्रेनिंग वाला जो है वो आप आउटडोर रनिंग, आउटडोर वॉकिंग करते हैं ना तो वो सब चीज़ जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे डिवाइस वाले सेक्शन पे जाते हैं तो यहाँ पे आपको अपना watch जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा, कनेक्टेड फेज में है वो देखने के लिए मिल जाएगा, watch face मार्केट है और Amazon Alexa यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है। डिवाइस में जाने के बाद अगर आपको Amazon Alexa setup करना है तो यहाँ पे आप Amazon Alexa पे टैप करेंगे और उसके बाद आपको Amazon account से इसको सेटअप कर लेना है। तो इसके लिए हम एक डेडिकेटेड वीडियो में आपको दिखाएंगे जिसमें हम आपको Amazon Alexa से आप क्या क्या कमांड दे सकते हैं, किस तरीके से सेटअप कर सकते हैं, वो सब कुछ बताएंगे। फिलहाल यहाँ पे हम जो है ना watch पे टैप करते हैं। watch पे टैप करने के बाद यहाँ पे आप बैटरी परसेंटेज कनेक्टेड देख सकते हैं, स्टेप्स, कैलोरीज आप यहाँ पे देख सकते हैं, watch face मार्केट को आप यहाँ से भी एक्सेस कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम जाते हैं हेल्थ मॉनिटरिंग पे सबसे पहले। तो यहाँ पे आपको हेल्थ मॉनिटरिंग में इतना सारा जो है ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाता है। सबसे पहले अगर हम हार्ट रेट मॉनिटरिंग में जाते हैं तो यहाँ पे आपको कंटिन्यूस हार्ट रेट मेजरमेंट को इनेबल करना होगा। दो टाइप का ऑप्शन मिलता है, एक रियल टाइम मॉनिटरिंग जिसमें आपका बैटरी लाइफ जो है आपके watch का कम देखने के लिए मिलेगा। दूसरा है ऑटोमेटिक मेजरमेंट, इसमें सर्टेन टाइम इंटरवल पे जो है ना आपका watch ऑटोमेटिकली आपके हार्ट रेट को मेजर करते रहेगा। तो यहाँ पे हम ऑटोमेटिक मेजरमेंट जो है वो सेलेक्ट कर लेते हैं, बैक जाते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे स्ट्रेस मॉनिटरिंग, ये भी इनेबल्ड है, टैप करना है। अगर ये इनेबल नहीं रहेगा तो आप इनेबल कर सकते हैं। यहाँ पे आप एक्सेसिव स्ट्रेस रिमाइंडर जो है उसको इनेबल रख सकते हैं। जब ये इनेबल रहेगा तो डिवाइस जो है आपको रिमाइंड कराता रहेगा जब भी आपका स्ट्रेस का जो स्कोर है ना वो 80 से ऊपर जाएगा, आपको रिलैक्स करने के लिए रिमाइंड कराते रहेगा। उसके लिए आपको ये वाला जो ऑप्शन है उसको इनेबल करना पड़ेगा। इसके अलावा जो रिमाइंडर का पीरियड है ना वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। रिमाइंडर का इंटरवल आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि हर एक 60 मिनट के बाद ये चेक करेगा और उसके बाद अगर आपका स्ट्रेस स्कोर है वो 80 से ऊपर जा रहा है तो फिर आपको रिमाइंड कराएगा। यहाँ पे रिपीट साइकिल है, किस किस दिन आप रिमाइंडर जो है वो यूज़ करना चाहते हैं स्ट्रेस मॉनिटरिंग वाला।
तो वो चीज़ आप कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ डेटा दिया गया है, जैसे 80 से 99 के बीच में अगर चल जाता है स्कोर तो हाई स्ट्रेस जोन में है आप। बाकी डेटा जो है आप देख सकते हैं। बैक जाते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे ड्रिंकिंग रिमाइंडर भी आपको मिल जाता है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट डिसेबल्ड है, तो आप इसको इनेबल रख सकते हैं। रिमाइंडर पीरियड जो है वो आप यहाँ पे शेड्यूल कर सकते हैं। रिमाइंडर इंटरवल आप सेलेक्ट कर सकते हैं 30 मिनट पे, 60 मिनट पे, जो भी आपको सेलेक्ट करना है, किस किस दिन आपको इस ड्रिंकिंग रिमाइंडर को यूज़ करना है वो चीज़ आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है सीडेंट्री अलर्ट, मतलब अगर आप एक जगह पे बहुत देर तक बैठे रहते हैं तो आपका watch जो है वो आपको अलर्ट करेगा कि आप उठ जाइए, थोड़ा सा स्ट्रेचिंग कर लीजिए। तो अगर आप इसको इनेबल रख सकते हैं तो यहाँ पे भी सेम उसी टाइप से आपको जो है ना शेड्यूल करना पड़ेगा, सेट करना पड़ेगा टाइम। टारगेट स्टेप्स जो है पर आवर का वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। रिपीट साइकिल मतलब किस किस दिन आपको सेडेंटरी अलर्ट यूज़ करना है वो चीज़ आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे मेंस्ट्रुअल साइकिल, ये गर्ल्स और वुमेन्स के लिए यूज़फुल होगा, तो वो लोग अपने अकॉर्डिंग जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। हेल्थ मॉनिटरिंग के नीचे FAQ है, फिर अलार्म क्लॉक है। तो अलार्म क्लॉक जो है आप यहाँ पे ऐप के थ्रू भी सेटअप कर सकते हैं या फिर अलेक्सा के थ्रू भी आप अपने watch से अलार्म जो है वो सेट कर सकते हैं। फिर है मैसेज नोटिफिकेशन, टैप करते हैं तो यहाँ पे आपको अलाउ करना पड़ेगा नोटिफिकेशन। तो यहाँ पे जैसे ही आप अलाउ करेंगे एक पॉपअप आ जाएगा, उसके बाद आपको सेट पे क्लिक करना है, फिर आपको बोट वेव को नोटिफिकेशन एक्सेस देना है, फिर यहाँ पे अलाउ करना है, फिर बैक जाना है और उसके बाद यहाँ पे आपको अलाउ नोटिफिकेशन को इनेबल करना है। जो जो ऐप के लिए आप नोटिफिकेशन चाहते हैं कि आपके watch पे देखने के लिए मिले उस ऐप का नोटिफिकेशन जो है आप इनेबल कर देंगे। जैसे कि हम इंस्टाग्राम का कर दिए, व्हाट्सएप का कर दिए, यूट्यूब का कर दिए, मैसेज नोटिफिकेशन जो इनेबल कर दिए, ईमेल का नोटिफिकेशन इनेबल कर दिए। जितना ज़्यादा नोटिफिकेशन आपके watch पे आपको रिसीव होगा उतना कम बैटरी लाइफ आपको देखने के लिए मिलेगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी ऐप का नोटिफिकेशन अपने watch पे चाहते हैं वो सेलेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे अमेज़ॉन अलेक्सा है, इसके थ्रू आप अमेज़ॉन अलेक्सा को सेटअप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे है कॉल अलर्ट, कॉल का नोटिफिकेशन अगर आपको चाहिए तो वो चीज़ आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं। अगर आप इनेबल करते हैं तो आपको सबसे पहले अपने कॉन्टैक्ट का एक्सेस देना पड़ेगा, फिर make and manage phone call का, फ़ोन कॉल के लॉग का एक्सेस देना पड़ेगा। तो यहाँ पे अगर आप इसको इनेबल करते हैं तो जैसे ही आपके फ़ोन में कॉल आएगा आपके watch में आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि 3 सेकंड के डिले के बाद आए, मतलब कि जैसे ही फ़ोन पे कॉल आता है ना उसके 3 सेकंड के बाद आपको watch के ऊपर नोटिफिकेशन आए, तो आप इस ऑप्शन को इनेबल रख सकते हैं। बैक जाते हैं, फिर यहाँ पे ऑटो स्पोर्ट्स रिकॉग्निशन है, तो इसमें रनिंग और वॉकिंग के लिए आप ऑटो स्पोर्ट्स रिकॉग्निशन जो है वो इनेबल रख सकते हैं। मतलब कि ऑटोमेटिकली अगर आप रनिंग करते हैं या वॉकिंग करते हैं तो आपका watch डिटेक्ट कर लेगा। नेक्स्ट है यहाँ पे डिवाइस सेटिंग। डिवाइस सेटिंग में आपको बहुत सारा ऑप्शंस मिल जाता है, जैसे कि do not disturb mode है तो उसको आप यहाँ से इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। ऐसे do not disturb को इनेबल डिसेबल करने का ऑप्शन आपको watch से भी मिल जाता है, वहाँ से भी आप इसको इनेबल कर सकते हैं। फाइंड my phone का जो फीचर है वो अगर आप अपने watch में यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ से आपको इनेबल करना होगा। म्यूजिक कंट्रोल अगर आप अपने watch से यूज़ करना चाहते हैं तो आपको इनेबल करना होगा। वेक जेस्चर को आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। वेदर फॉरकास्ट अगर आप अपने watch में चेक करना चाहते हैं तो पहले आपको इसको यहाँ से इनेबल करना पड़ेगा, तभी आप वेदर फॉरकास्ट का फीचर अपने watch में यूज़ कर पाइएगा। अगर ये डिसेबल रहता है और यहाँ पे अगर हम watch के ऐप में जाते हैं, ऐप मेन्यू में, और यहाँ पे अगर हम वेदर पे टैप करते हैं तो यहाँ पे लिखा है connect the app to setup. इसी तरीके से ये सब फीचर में भी लिखा आएगा अगर इनेबल नहीं रहेगा। अब यहाँ पे अगर हम वेदर फॉरकास्ट को इनेबल कर देते हैं और उसके बाद अगर हम ऐप में जाते हैं और यहाँ पे ऐप मेन्यू में जाते हैं और वेदर पे टैप करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वेदर का जो भी डेटा है, वेदर फॉरकास्ट, वो यहाँ पे हम देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक स्क्रीन ब्राइटनेस का ऑप्शन मिलता है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं और इसका स्टार्ट टाइम और एंड टाइम जो है वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। ऑटोमेटिकली स्क्रीन ब्राइटनेस जो है वो एडजस्ट हो जाता है। नाइट टाइम में ब्राइटनेस जो है वो ऑटोमेटिकली लो हो जाता है। ऐसा कोई सेंसर नहीं दिया गया है कि ऑटोमेटिकली ब्राइटनेस अप डाउन होगा। नेक्स्ट यहाँ पे आपको शॉर्टकट्स मिलता है, तो शॉर्टकट्स में जैसे हम आपको दिखाते हैं, जैसे अगर हम watch के होम स्क्रीन पर जाते हैं, यहाँ पे अगर हम स्वाइप करते हैं तो सबसे पहले स्टेप्स काउंट है, फिर यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे हेल्थ डेटा शो कर, तो यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं ये शॉर्टकट्स क्या है। तो सबसे पहले जैसे हम watch face पे स्वाइप करते हैं तो यहाँ पे आपको हेल्थ डेटा शो कर रहा है, फिर हार्ट रेट शो कर रहा है, फिर यहाँ पे स्ट्रेस शो कर रहा है जो इस सीक्वेंस में है, फिर यहाँ पे आपको जो है ना लास्ट ट्रेनिंग जो भी था वो यहाँ पे शो कर रहा है, और उसके बाद एलेक्सा शो कर रहा है। तो एलेक्सा यहाँ नहीं दिखता है, बाकी जो चारों है वो दिखता है। इसके अलावा अगर आप इसी सीरीज़ में वेदर और म्यूज़िक कंट्रोल को यूज़ करना चाहते हैं ना, तो वेदर को आप यहाँ से टैप कर दीजिएगा, म्यूज़िक कंट्रोल को टैप कर दीजिएगा तो ये ऐड हो जाएगा। किसी का सीक्वेंस अगर आपको ऊपर नीचे करना है, जैसे म्यूज़िक कंट्रोल आपको सबसे ऊपर रखना है तो वो आप यहाँ पे रख सकते हैं। यहाँ पे ये सेटअप करने के बाद अगर आप watch face पे स्वाइप करते हैं तो आप देख सकते हैं कि पहले म्यूज़िक कंट्रोल है, फिर हेल्थ डेटा है, फिर यहाँ पे हार्ट रेट है, फिर स्ट्रेस होगा, उसके बाद यहाँ पे लास्ट ट्रेनिंग है, और उसके बाद आपको इसी सीरीज़ में वेदर भी देखने के लिए मिलता है, लास्ट में अमेजॉन अलेक्सा है, और उसके बाद फिर से watch face आ जाता है। तो वो चीज़ आप यहाँ पे शॉर्टकट जो है वो सेटअप कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको मल्टी स्पोर्ट्स मोड मिलता है। इसके ऊपर अगर हम टैप करते हैं तो जो भी स्पोर्ट्स मोड है ना वो सारा आप यहाँ पे देख सकते हैं, और इसका सीक्वेंस आप यहाँ से अरेंज कर सकते हैं इसके थ्रू। और मल्टी स्पोर्ट्स मोड यहाँ पे जैसे आप ऐप मेन्यू में जाते हैं, watch के स्पोर्ट्स में जाते हैं, तो ये जिस सीक्वेंस में दिख रहा है ना, यहाँ पे आप 14 स्पोर्ट्स मोड को ट्रैक कर सकते हैं। जिस सीक्वेंस में यहाँ पे दिख रहा है उसी सीक्वेंस में यहाँ पे आपको watch पे दिख रहा है। सीक्वेंस आप चाहें तो यहाँ से ऊपर नीचे कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, रीस्टार्ट कर सकते हैं, और डिवाइस को यहाँ से चाहें तो आप अनपेयर भी कर सकते हैं। बैक जाते हैं। इसके बाद अगर आपको watch face यूज़ करना है तो यहाँ पे watch face मार्केट है, तो यहाँ पे आप मोर पे टैप कीजिएगा और उसके बाद आप पूरा watch face मार्केट जो है वो एक्सेस कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको यहाँ जो है ना 50 के अराउंड watch फेसेस जो है वो देखने के लिए मिल जाता है। उसके बाद अगर आपको किसी भी watch face को यूज़ करना है तो सिंपली उसके ऊपर आप टैप करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप ऐड एंड इंस्टॉल पे टैप करेंगे, ये डाउनलोड होगा और उसके बाद इंस्टॉल होगा और उसके बाद आपको watch face जो है देखने के लिए मिल जाएगा आपके watch पे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि watch face जो है कुछ इस तरीके का देखने के लिए मिल रहा है और ये अप्लाई हो गया है। अब यहाँ पे हम आपको एक और चीज़ बता दें, आप अगर किसी watch face पे टैप करते हैं, ऐड एंड इंस्टॉल पे टैप करते हैं, तो हो सकता है आपको ऐसा पॉपअप आ रहा होगा कि पहले आपको लॉगिन करना पड़ेगा। वो इसलिए आ रहा है क्योंकि आप शुरुआत में बोट का अकाउंट जो है वो रजिस्टर नहीं किए हैं, जो कि हम वीडियो में दिखाए हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा कि बैक जाना होगा, यहाँ पे यूज़र सेक्शन में जाके सबसे ऊपर जो है ना आपको यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा होगा, टैप करके आपको बोट का अकाउंट जो है वो क्रिएट करना पड़ेगा, तभी आप watch face जो है वो यूज़ कर पाएंगे। इसके अलावा watch face को आप यूज़ यहाँ से भी कर सकते हैं, watch face मार्केट से भी आप टैप करके कर सकते हैं। अब यहाँ पे दो custom watch face यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। जैसे अगर हम इसके ऊपर टैप करते हैं ना तो इसमें आप अलग अलग डिज़ाइन जो है वो यूज़ कर सकते हैं, जैसा आप देख सकते हैं, मतलब थोड़ा मोड़ा कस्टमाइजेशन जो आपको इसमें दिया गया है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं और इसका कलर जो है आप चेंज कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे ऐड एंड इंस्टॉल पे टैप करके जो है ना आप अपने watch का watch face जो है चेंज कर सकते हैं। अगर आप अपने गैलरी के किसी इमेज को as a watch face use करना चाहते हैं तो आप इसके ऊपर टैप करेंगे। टैप करने के बाद आप कैमरा एक्सेस कर सकते हैं, मतलब कि कैमरा से फ़ोटो क्लिक कीजिए और watch face यूज़ कीजिए, या फिर आप अपने गैलरी में से कोई फ़ोटो जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम एल्बम पे टैप करते हैं। अब यहाँ पे अगर आपको अपने गैलरी के किसी भी इमेज को as a watch face use करना है तो आप सिंपली उस फोटो पे क्लिक कर लीजिए और यहाँ पे आपको फिनिश पे टैप कर देना है और यहाँ पे आपको ऐड एंड इंस्टॉल पे टैप कर देना है। कुछ सेकंड का समय लगेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका जो custom watch face है, जो भी आप गैलरी से जो भी इमेज को यूज़ करना चाहते हैं वो आप एज अ watch face यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे जो यूज़र सेक्शन है ना, यूज़र सेक्शन में आपको अलग अलग बैजेस मिलता है अलग अलग अचीवमेंट पे। माई डेटा में आप जाके जो अपना डेटा है वो देख सकते हैं, कितना स्टेप्स चले, कितना डिस्टेंस किए, कितना कैलोरी बर्न किए, हार्ट रेट, स्लीप, सारा डेटा देख सकते हैं। हेल्थ रिपोर्ट जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आप ऐप का सेटिंग जो है वो आप सेट कर सकते हैं। अगर आपको अपने डिवाइस का अपडेट चेक करना है ना तो डिवाइस का अपडेट यहाँ पे डिवाइस सेक्शन में जाना है, watch पे टैप करना है और यहाँ पे अगर आप नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको डिवाइस अपग्रेड में जाना है। अगर जो भी अपडेट आया होगा तो वो चीज़ आपको यहीं पे देखने के लिए मिलेगा। तो फ्रेंड्स यही था डिटेल्ड सेटअप। बाकी अमेज़न Alexa को कैसे सेटअप करना है और iOS में boat wave app के थ्रू आपको इस boat xtend watch को किस तरीके से सेटअप करना है वो हम अपकमिंग वीडियोज़ में आपको दिखा देंगे। और अगर आपको अपने watch को रीसेट करना है ना तो ये watch face पे आ गए, फिर से आपको बटन प्रेस करना है। बटन प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे चल जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे जाना है और नीचे से सेकंड ऑप्शन आपको रीसेट का देखने के लिए मिलता है। आपको रीसेट का ऑप्शन मिल जाता है, रीसेट पे टैप करेंगे और इस टिक मार्क पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका watch जो है वो रीसेट हो जाएगा। जिस तरीके से आप बॉक्स से निकाले थे बिल्कुल उसी तरीके के कंडीशन में आ जाएगा। सो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल एक लिमिट में कीजिए। देखने के लिए आपका धन्यवाद।